Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम बड़ा एक एक ऐसे टॉपिक का जानकारी का डिस्कस करेंगे जो बहुत बार बहुत सारे पेशेंट्स को होती है, तो उससे उनको प्रॉब्लम होती है। That is the tinnitus. Tinnitus मतलब कान में जो है वो साई साई की आवाज़ आना, झिंगुर की आवाज़ आना। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ की आपको समय समय पे जानकारी मिलती रहे। दोस्तों, यह एक बड़ी ही कॉमन है। यूजुअली क्या है कि ये जो है अडल्ट एज में ये ऐसी प्रॉब्लम होती है। आपका जो ईयर है, ईयर में बहुत बार पेशेंट कहता है कि मेरे को इसमें क्या है सही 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 आवाज़ आती है, और बहुत बार उसको कहता है कि वो मच्छर की जैसे आवाज़ आती है, या जैसे टिक टिक की आवाज़ आती है, या सही सही की आवाज़ आती है। तो ये जो एक प्रॉब्लम है, इसको हम दोस्तों मेडिकल लैंग्वेज में टिनाइटिस बोलते हैं। दोस्तों, ये टिनाइटिस जो है वो क्यों होती है? यूजुअली ये है एक अडल्ट में यानी ओल्ड एज में प्रॉब्लम होती है, क्योंकि जो कान जो हमारा है, कान में जो हमारे जो एक नर्व होती है जो हमारी आवाज़ को दिमाग तक लेके जाती है। दोस्तों, अमूमन क्या होता है कि उस नर्व के अंदर जैसे एक केबल में मिलियंस फाइबर होते हैं, उसमें बहुत सारे फाइबर होते हैं, तो वो एज रिलेटेड वो नर्व जब वीक हो जाती है तो जब पेशेंट एकांत में होता है तो आपको इसमें क्या ऐसी सही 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 आवाज़ आती है। इसको हम सब्जेक्टिव टिनाइटिस बोलते हैं। कुछ रेयर केसेज में दोस्तों बहुत बार एक ऑब्जेक्टिव टिनाइटिस भी होती है, जिसमें पेशेंट जैसे दूर बैठा होता है और अगर अंधेरे में हो तो उसमें टिक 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 आवाज़ दूसरे पेशेंट को आती है, बट वो बहुत रेयर होती है। कॉमनली सब्जेक्टिव टिनाइटिस होती है जो ओनली पेशेंट को ही फील होती है। सो दोस्तों, एक कारण हो गया नर्व का वीक होना। वो नर्व का वीक होना वो कई सारे कारणों से हो सकता है। बहुत बार क्या होता है, सडन लाउड साउंड डीजे के सामने या कहीं पे भी बहुत बार चिल्लाने के कारण, पटाखे की आवाज़ के कारण, ईयर पे स्लैपिंग के कारण है, या कान के पर्दे में लंबे समय तक छेद रहता है, मवाद आती है उसके कारण, इन सब के कारण जो है वो धीरे धीरे जब कान की नर्व वीक होती है तो ये कान के अंदर साई साई का आवाज़ का आना यूजुअली पाया जाता है। बहुत बार दोस्तों कोई ड्रग जो होती है उसके रिएक्शन के कारण भी ऐसा हो जाता है, नर्व वीक हो जाती है। जैसे कुछ कॉमन ड्रग्स होती हैं, बहुत ज़्यादा एनाल्जेसिक मेडिसिन, दर्द की दवा लेना है, मलेरिया की दवा लेना है, लंबे समय तक ब्लड प्रेशर की दवा लेना है, डायबिटीज़ के कारण भी जो है ये जो कान की नर्व है वो वीक होके और कान में साई साई आवाज़ आना, दोस्तों ये एक ऐसी समस्या है जिससे पेशेंट बहुत बार क्या है मानसिक और शारीरिक दोनों रूप से पीड़ित होता है। उसका मन नहीं लगता, उसको नींद नहीं आती और वो अपने आप में बड़ा परेशान रहता है।
दोस्तों, ये जो समस्या है, सबसे इम्पोर्टेंट बात, इसका कोई भी बीमारी का दो ट्रीटमेंट है, एक मेडिकल एक सर्जिकल। इसमें सर्जिकल बहुत ज़्यादा रोल नहीं है। अगर आपके ईयर के अंदर कोई प्रॉब्लम फिजिकली है, सपोज कान के पर्दे में छेद है, कान की हड्डी गली हुई है, या इस टाइप की कोई प्रॉब्लम है, या कई बार क्या है कान के पर्दे में के पहले आपके वैक्स भरा हुआ है, तो ये सब चीज़ें क्या है कि इसको क्योरेबल है। यानी अगर आपने कान के पर्दे को ठीक करा लिया तो बहुत बार वो आवाज़ ठीक हो जाती है। दोस्तों, बहुत बार क्या है, पर्दा भी ठीक है, कान में वैक्स भी नहीं है, बट नर्व वीक होने के कारण ओनली है। तो ऐसे में कुछ मेडिसिन्स जो है आपको चिकित्सक जो देता है, जो कान के अंदर ब्लड फ्लो बढ़ाने हैं, बढ़ाने के साथ में धीरे-धीरे उस आवाज़ को कम किया जाता है। और कुछ पेशेंट के अंदर जैसे उससे आराम नहीं आता, कुछ एक इंजेक्शन्स भी आते हैं टाइनेक्स करके, जो हम ड्रिप में डाल के पेशेंट्स को लगाया जाता है। जहाँ उसको उसकी आवाज़ आना बंद हो जाती है वहाँ उस इंजेक्शन्स को बंद कर दिया जाता है। बहुत बार एक से ज़्यादा या दो या तीन इंजेक्शन भी पेशेंट को हमें लगाने पड़ते हैं। बट मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग दोस्तों, जब कोई पेशेंट tinnitus से पीड़ित होता है तो उसको उस आवाज़ को दरकिनार करना चाहिए। Try to avoid that sound, उसके पीछे नहीं पड़ना चाहिए। आप जितना उसके पीछे पड़ोगे आपको उतनी ही वो अप्रिशिएट होगी। जैसे अगर आप बैठे हुए हो, रूम में फ़ैन चल रहा है और वो फ़ैन आवाज़ कर रहा है, बट आपने उसको अवॉइड कर दिया तो वो धीरे-धीरे आपको परेशान नहीं करेगी। तो उसको try to avoid it. And एक बार कुछ रूटीन इन्वेस्टिगेशन सारे जो है वो डॉक्टर को दिखा के कराने चाहिए। बहुत बार क्या है, ब्रेन में प्रॉब्लम होती है कोई, उसके कारण भी क्या होता है कि ये उसका संकेत है कि tinnitus होती है। इसलिए पूरा वर्कअप करा के जब हमने ये देख लिया कि ये कारण है, हमें कारण आइडेंटिफाई, उस कारण को ठीक करना चाहिए। हमें लगा चलो और कोई लाइफ थ्रेटनिंग कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, तो जो चिकित्सक जैसे आपको दवा देता है वैसे उसको फॉलो करना चाहिए। So friends, I think this information is useful for you. You can share to this information to your family and friends and your colleagues just to create awareness about the tinnitus problem in the ear. Thank you.